हेलो दोस्तों, आप सभी इस वक्त बात करेंगे यहाँ पर federal bank के बारे में। इस कंपनी के आज क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं एंड सभी को दोस्तों इस कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में चौंका दिया। बिल्कुल शॉकिंग रिजल्ट है एंड अगर आपने यहाँ पर शेयर खरीदा हो या खरीदने के लिए भी इंटरेस्टेड है तो आप ज़रूर देखिए। एंड आपके माइंड में आया होगा कि शॉकिंग रिजल्ट है सर, बट इसके अंदर तेज़ी क्यों नहीं, तो मैं उसके पीछे का भी आपको रीज़न बता देता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिटेल्स देखना। कंपनी ने ओनली रिजल्ट का अनाउंसमेंट किया है, अदर फंड रेजिंग या कोई दूसरे अनाउंसमेंट यहाँ पर नहीं किए हैं। सबसे पहले दोस्तों हम इस कंपनी के यानी कि federal bank के यहाँ पर जो स्टैंडअलोन रिजल्ट है उसको देखेंगे। सभी फिगर्स इन यहाँ पर लैक्स में है। तो पहले टोटल इनकम की डिटेल्स चेक कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पिछले साल इस कंपनी ने जो कमाया था three lakh ninety two thousand six hundred seventy five यहाँ पर लैक्स में इनकम वो बढ़कर four lakh ninety six thousand seven hundred twenty five हो चुका है लैक्स में। मीन्स यहाँ पर जो federal bank है उसका ईयरली परफॉर्मेंस इनकम के अंदर तगड़ा इंप्रूवमेंट में देखने को मिलता है। एंड उसी के साथ आप चाहे तो क्वार्टरली बेसिस पर भी चेक कर सकते हैं, यानी कि सितंबर 2022 एंड यहाँ पर दिसंबर 2022 यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल ही सॉलिड परफॉर्मेंस है। जो पिछले क्वार्टर में four lakh sixty three thousand thirty जो लैक्स में नेट इनकम था वो बढ़कर four lakh ninety six thousand seven hundred twenty five यहाँ पर हो चुका है। मीन्स इम्प्रूवमेंट आप समझ रहे हैं कि हो रहे बोलकर। ये तो बात इनकम की हो गई, यानी कि कंपनी का जो सोर्स है इनकम का, यानी कि इंटरेस्ट से जो बैंक को अर्निंग होती है वो डिस्काउंट वगैरह, बहुत से बिल पर एडवांस जो पेमेंट होते हैं उसके ऊपर इनकम यहाँ पर आती है इन्वेस्टमेंट से, बहुत से ऐसे। एंड देखिए interest on balance with Reserve Bank of India. अभी इंडिया यहाँ पर रिजर्व बैंक इंडिया के बारे में हम बात क्यों कर रहे हैं, तो मैं आपको एक बात बताता हूँ। हर किसी बैंक को ये रूल आपको पता है या नहीं, बट मैं आपको बताता हूँ। देखिए जब भी यहाँ पर किसी बैंक की स्टार्टिंग होती है, बैंक हो तो उसको क्या करना पड़ता है, फंड रिजर्व बैंक के पास रखना पड़ता है। क्योंकि देखिए आप कभी भी बैंक ओपन करेंगे, 15-20 लोग यहाँ पर एक जगह पर आकर बैंक ओपन करेंगे और लोगों को यहाँ पर ठग सकते हैं, यानी कि फंसा सकते हैं। वो ना हो इसलिए क्या करते हैं रिजर्व बैंक, जब भी आप कोई भी ब्रांच या बैंक स्टार्ट करते हो तो क्या करना पड़ता है, रिजर्व बैंक के पास बहुत सा अमाउंट यहाँ पर रखना पड़ता है, तब जाकर आप बैंक स्टार्ट कर सकते हैं। और वो जो फंड होता है जमा, उसके ऊपर रिजर्व बैंक आपको पैसा यहाँ पर देते रहती है जो भी आपकी अमाउंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अभी डिटेल्स देखना नेट प्रॉफिट के बारे में। Net profit for the period देखे federal bank का, तो वो भी शॉकिंग है बिल्कुल। आप ये देख सकते हैं कि पिछले साल जो fifty two thousand one hundred सेवेंटी थ्री जो लैक्स का नेट प्रॉफिट था वो बढ़कर eighty thousand three hundred sixty one lakhs हो चुका है। तो तगड़ा इंप्रूवमेंट यहाँ पर कंपनी के नेट प्रॉफिट में आपको दिखाई देगा ईयरली बेसिस पर। एंड क्वार्टरली भी आप चेक कर सकते हैं, जो पिछले साल सॉरी पिछले क्वार्टर में यानी कि यहाँ पर सितंबर महीने में seven seventy thousand three hundred seventy one जो यहाँ पर लैक्स में था वो बढ़कर eighty thousand three hundred sixty one हो चुका है। तो सॉलिड इम्प्रूवमेंट आप देख सकते हैं। एंड आप चाहे तो federal bank के एनपीए वगैरह आप देखेंगे, यहाँ पर जो नॉन परफॉर्मिंग असेट्स होते हैं उसके अंदर भी कंपनी बहुत ही अच्छे से इम्प्रूवमेंट में दिखाई दे रही है। एंड नेट प्रॉफिट मार्जिन भी इसके कितने अच्छे इंप्रूव हो गए वो देखिए। मार्जिन वगैरह देखना क्यों है, समझ में आएगा कि पैसा कमा रही है नहीं। देखिए पिछले साल क्या था थर्टीन पॉइंट टू नाइन, अभी यहाँ पर sixteen point eight one eight हो गया। मीन्स यहाँ पर परसेंटेज देखेंगे तो बहुत सॉलिड तरीके से इम्प्रूवमेंट में है। एंड ईयरली के बाद क्वार्टरली भी चेक करेंगे तो सेम। तो ये स्टैंडर्ड रिजल्ट हो गए कंपनी के। कंसोलिडेट का भी हम यहाँ पर डिस्कस पॉइंट कर लेते जो भी रिजल्ट का प्रॉफिट वगैरह है। अभी क्या होता है, बहुत से निवेशक ये देखते ही नहीं, खाली प्रॉफिट कितना हो गया वही देखेंगे। उससे अच्छा मैं कहता हूँ कि आप रिजल्ट को पूरा देखिए, जिससे आपको अंदाज़ा आएगा कि आप जिस कंपनी में निवेश किए हो उस कंपनी की सिचुएशन कैसी है। तो बढ़िया सिचुएशन है। देखिए कंसोलिडेट में भी सेम नंबर वैसे ही देखने को मिल रहे हैं, परफॉर्मेंस भी बढ़िया है एंड कंपनी इम्प्रूवमेंट कर कर दिखा पा रही है। चाहे तो आप और दोबारा भी देख सकते हैं। देखिए ये नेट प्रॉफिट है पिछले साल का और ये पिछले क्वार्टर का, तो ये नंबर देखकर ही कंपेयर आप कर सकते हैं। यहाँ पर आप दोस्तों federal bank के आज के परफॉर्मेंस को देखेंगे तो काफ़ी चौंकाने वाला है। देखिए कैसा इंट्राडे करने वाले निवेशक को इस स्टॉक में बहुत सा यहाँ पर चेंजेस देखने को मिला। खास करके देखिए स्टार्टिंग हुई 41 तक, फिर ये गिरकर आ गया यहाँ पर 138 तक और बाद में से देखिए कम बैक 143 तक। तो इसका आज का पूरा परफॉर्मेंस और जब भी रिजल्ट होते किसी कंपनी के तो उसके ऊपर मेरा थोड़ा खास ऑब्जर्वेशन होता है। आप देखेंगे तो इसके अंदर फिर से प्रॉफिट बुकिंग ट्रेडर लोगों ने की है। तो आज के एक ही दिन में इस स्टॉक को कितने बार यहाँ पर अप्स एंड डाउन को यहाँ पर देखना पड़ा, ये बात मैं आपको बता इसलिए रहा हूँ कि आप निवेश किए हो, अच्छे रिटर्न जनरेट करना चाहते हो तो टाइम पीरियड देना, पैसा बहुत बनेगा। ये देखिए कहाँ से कहाँ पर शेयर आते हैं, उसके लिए टाइम देना पड़ता है। आप टाइम नहीं देंगे तो वैसा पैसा नहीं बनेगा। एंड अभी नेट प्रॉफिट की डायरेक्ट परसेंटेजली बात करें बोल तो परसेंटेज जो होता है वो देखें तो 54% नेट प्रॉफिट यहाँ पर अप हुआ है federal bank का। आई होप दोस्तों सभी चीज़ें आप समझ गए, जो भी चीज़ें आपको मैंने बताई है उसके बारे में आप डिटेल्स यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कर चुके होंगे। Thank you.